ये खेल है उम्मीद का, ये खेल हार जीत का, ये खेल है अभ्यास का, ये खेल है विश्वास का। जी हाँ दोस्तों, दुनिया के किसी भी खेल की हम बात करें तो इन चारों समीकरणों के आसपास ही आपको वो खेल दिखाई पड़ेगा। आप सभी का स्वागत, अभिनंदन आज के KHEL PATRIKA के इस विशेष अंक क्रिकेट ASIA CUP और विश्लेषण। जी हाँ, और आज विश्लेषण के लिए होंगे हमारे साथ क्रिकेट विशेषज्ञ, पूर्व रणजी खिलाड़ी और कप्तान रोहित झालानी जी। रोहित जी, स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद नजर।
रोहित जी, जिस तरह से इंडियन टीम का सिलेक्शन अभी हम देखा हमने, और वर्ल्ड कप स्क्वाड भी अनाउंस हो चुका है और लगभग वही टीम है, तो सबसे पहले क्रिकेट समीक्षक के नाते आपसे यही जानना चाहेंगे, कितना खुश हैं आप क्रिकेट के इस दल से?
देखिए, ऑलमोस्ट पंद्रह का जो स्क्वाड है वही है जो ASIA CUP के लिए पिक किया गया था, और मुझे काफ़ी उम्मीद थी कि ये तैयारी है वर्ल्ड कप की, तो ASIA CUP का जो स्क्वाड होगा मोटा मोटा वही होगा। एक जो डाउट था वो के राहुल को लेके था, उनकी फिटनेस कैसी है, प्रैक्टिस मैचेस मिलते हैं नहीं मिलते, वर्ल्ड कप के लिए कैसे तैयारी से जाएँगे। तो जो एक अभी इसमें डाउट दिखता है वो के राहुल पर है। बाकी जो कॉम्बिनेशन है, जो प्लेयर्स हैं, ऑलमोस्ट वही हैं जो आपने प्रेडिक्ट किए थे।
हम्म। सर, जिस तरह का स्क्वाड चुना गया है, ASIA CUP यूँ कहें कि विश्व कप की तैयारी हो रही है एक तरीके से, और अभी ASIA CUP के दोनों ही मैचेस की अगर बात की जाए, पहला मैच जो कि इंद्रदेव मेहरबान हुए या बारिश से धुल गया, ये तो एक क्रिकेट विशेषज्ञ ज़्यादा बेहतर बता पाएँगे, लेकिन कहीं ना कहीं हमारा जो शीर्ष क्रम यानी टॉप ऑर्डर के जो बल्लेबाज हैं, टॉप चारों बल्लेबाज, वो धराशायी हो गए पाकिस्तान के उस गेंदबाजी अटैक के सामने।
बिल्कुल।
क्या विशेष टिप्पणी देना चाहेंगे इस बात पे आप?
देखिए, मैच पूरा नहीं हुआ तो ये नहीं बोल सकता कि जीता कौन, हारा कौन, कौन प्लस मेरा कौन माइनस मेरा। हाँ, लेकिन टॉप ऑर्डर हमारा जो उम्मीद थी उस हिसाब से चला नहीं, और जो कि एक हमारे लिए सोचने की वजह है, क्योंकि आगे वर्ल्ड कप है। हमें यदि वर्ल्ड कप में जीतना है तो हमारे टॉप चार प्लेयर्स में से एक, एक भी बैट्समैन को है हर मैच में लास्ट तक खेलना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग पहले भी वर्ल्ड कप जो 2011 में जीते, जो 15 में हम लोग फाइनल खेले, हमारे टॉप ऑर्डर्स ने हरदम अच्छा किया है। तो टॉप ऑर्डर यदि अच्छा करेगा और लास्ट तक रहेगा तो आपकी टीम डेफिनेटली एक अच्छा स्कोर बनाती है। तो आपके टॉप ऑर्डर को रन करना बहुत ज़रूरी है। इस मैच में प्लस पॉइंट ये रहा कि हार्दिक पांड्या और ईशान किशन ने बड़ी मैच्योर बैटिंग करी, क्योंकि ईशान मिडिल ऑर्डर में इतना खेले नहीं थे, लेकिन जिस अंदाज से उन्होंने बैटिंग करी और जिस अंदाज से अपनी इनिंग को निखारा है वो काबिल तारीफ है, और उन्होंने एक बहुत मजबूत दावेदारी पेश करी है पाँच नंबर के लिए।
और हार्दिक पांड्या को ऐसे खेलता देख बड़ा अच्छा लगा, क्योंकि वो मैच विनर्स हैं। यदि मैं 2011 की बात करूं तो युवराज सिंह जैसे एक मैच विनर थे, मैन ऑफ the tournament बने थे।
हम्म
तो हार्दिक पांड्या का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है इस वर्ल्ड कप टूर्नामेंट में।
एक ऑलराउंडर की भूमिका बहुत बड़ी हो जाती है विश्व कप जैसे बड़े खेल के महाकुंभ के दौरान अगर हम बात करें।
डेफिनेटली डेफिनेटली
साथ ही साथ ईशान किशन, बाएं हाथ का एक ऐसा बल्लेबाज जिसके लिए ये कहना बड़ा मुनासिब होगा कि आपदा को अवसर में कैसे तब्दील किया जाता है, उस बल्लेबाज ने अपने बल्लेबाजी से वो दर्शा दिया।
हाँ।
अंडर प्रेशर एक ऐसी सुलझी हुई पारी, एक ऐसी जिसे कह सकते हैं कि बहुत परिपक्वता के साथ बल्लेबाजी की। क्या लगता है सर आपको, ईशान किशन एक ओपनर की भूमिका में अब तक हमने देखा था और अब मिडिल ऑर्डर में बहुत अच्छा कर रहे हैं। पिछले चारों वनडे जो खेले हैं, चारों वनडे पारियां खेली उन्होंने, चारों में अर्धशतक से यानी पचास रन से ऊपर का स्कोर उनका रहा है। क्या कहना चाहेंगे सर विशेष तौर से?
नहीं, डेफिनेटली ईशान किशन ने बड़ा इंप्रेस किया है और जो बेहतरीन पार्ट है उनकी बल्लेबाजी का कि इससे पहले तीन मैचों में जो पचास किया वो एज ए ओपनर किया और इस मैच में उनको जिम्मेदारी मिली मिडिल ऑर्डर में और उन्होंने वहाँ भी प्रूव किया।
हम्म हम्म
तो अच्छे बैट्समैन का, एक मैच्योर बैट्समैन का ये जिम्मेदारी है कि जिस नंबर पे खेलने को मिले उस पर वो अपना रोल बखूबी निभाएं, जो कि ईशान किशन ने बहुत बेहतरीन तरीके से किया है।
हम्म हम्म
तो बड़ा इंप्रेसिव है और वर्ल्ड कप से पहले इस फॉर्म में रहना और अच्छी तैयारी से जाना बड़ा पॉजिटिव साइन है, क्योंकि ऑप्शन मिडिल ऑर्डर में भी है और एज ए ओपनर यदि आप लेफ्टी राइटी कॉम्बिनेशन ट्राई करते हैं, कुछ सफल करना चाहते हैं, आप कुछ डिफरेंट बॉलिंग अटैकिंग खेल रहे हैं कि आपको एक लेफ्टी राइटी चाहिए, तो ईशान किशन ऑप्शन है आपके पास।
हम्म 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 और तीन तीन दोहरा शतक वीर खिलाड़ी इस स्क्वाड में हम देखते हैं, शुभमन गिल, ईशान किशन, रोहित शर्मा, तीनों ही एक अगर जिस दिन इनका दिन है तो शायद गेंदबाजों की खैर नहीं, ऐसा कुछ नजर आता है और ऐसा कुछ नजर आया भी कल नेपाल के खिलाफ जो मैच था, उस मैच में जब हमने देखा जिस तरह की बल्लेबाजी, दोनों एक इंटेंट के साथ उतरे दोनों बल्लेबाज, और ऐसा लग रहा था कि विकेट देने की तो बिल्कुल कहीं से कहीं तक कोई गुंजाइश ही नहीं है। आज तो बस अगर बॉल वाला होगा तो सिर्फ बल्लेबाजी का, ऐसा ही कुछ हमें देखने को मिला। बारिश से एन पहले जो ओवर हमने देखा था जिसमें कहीं ना कहीं जब शुभमन गिल खेलते हुए तीन चौके, और ऐसा लग रहा था जैसे एक सिग्नेचर, एक मार्क देना चाह रहे हैं, ये बताना चाह रहे हैं कि मैं वापस आ गया हूँ। क्या कहना चाहेंगे सर, शुभमन गिल की जो भूमिका होगी, ASIA CUP की बात की जाए और विश्व कप की तैयारी की बात की जाए, इस ASIA CUP में अब जो टॉप फोर टीम्स आपस में खेलने वाली है, शुभमन गिल की भूमिका अगर इंडिविजुअल में बात करूं तो कैसी रहेगी?
देखिए, शुभमन गिल को अपने आप को प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम लोग देखें छोटा सा एक इससे पैच अभी ख़राब किया है, उससे पहले उन्होंने हर फॉर्मेट में अच्छा रन किया, उन्होंने टेस्ट में अच्छा किया, वनडे में अच्छा किया, टी ट्वेंटी में अच्छा किया, आईपीएल बहुत अच्छा गया, तो निरंतर रन करते आ रहे हैं और एज ए बैट्समैन मैच्योर हो रहे हैं।
हम्म
बीच में थोड़ा सा लीन पेच आया और ये क्रिकेट है, इसमें हरदम आप टॉप पे नहीं जाते हैं, आपका ग्राफ ऊपर नीचे भी आता है, आप रन बनाते हैं, एक दो मैच खराब भी जाते हैं, तो लेकिन क्लास is permanent.
हम्म हम्म
और शुभमन गिल फ्यूचर है, टॉप बैट्समैन है और डेफिनेटली वर्ल्ड कप में उनसे काफ़ी उम्मीदें हैं।
हम्म
जिस तरीके से वो बल्लेबाजी कर रहे हैं और जिस तरीके से वो अपने आप को प्रूव कर रहे हैं, बड़ी उम्मीदें हैं उनसे वर्ल्ड कप के लिए।
हम्म यानी जो प्रिंस की उपाधि उन्हें दी गई है वो सही दी गई है, लेकिन बात अगर प्रिंस की उसके लिए <laughs> लेकिन बात अगर प्रिंस की की जा रही है तो प्रिंस के साथ साथ अगर किंग की बात ना हो तो बात अधूरी है।
देखिए, उसके लिए प्रूव करना पड़ेगा उनको भी वर्ल्ड कप में।
किंग कोहली जब उनका बल्ला बोलता है तो शायद उस दिन सिर्फ वो बल्ला ही बोलता है, बाकी सब कुछ खामोश हो जाता है। लेकिन पाकिस्तान के खिलाफ उस मैच में वही कमज़ोरी वापस देखने को मिली जो स्ट्रगलिंग टाइम में जब विराट कोहली पिछली बार जब हमने देखा पिछले विश्व कप जो टी ट्वेंटी विश्व कप था उसके दौरान भी फॉर्म आ रही थी, कहीं ना कहीं उन्होंने दिखाया वो 82 रन की इनिंग्स हमें याद आती है। इंटेंट कहीं ना कहीं जो एक विश्व कप की तैयारी की बात भी हो रही थी, ASIA CUP शुरुआती जो एक दबाव या यूं कहें कि डिफेंडिंग जो एक बहुत एक डिफेंडिंग अप्रोच के साथ खेल रहे थे, आपको क्या लगता है सर वो डिफेंडिंग अप्रोच वहाँ सही थी या जैसा कल जैसा हमने देखा अटैकिंग खेलते हुए करना चाहिए, अटैकिंग होना चाहिए या डिफेंसिव, क्या कहना चाहिए?
देखिए अजहर, ये डिपेंड करता है कंडीशन के ऊपर, कंडीशन कैसी है, बॉलिंग अटैक कैसा है, कई चीज़ें मैटर करती हैं।
हम्म
तो अटैक और डिफेंस बैट्समैन ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि किस कंडीशन में कैसा खेलना है, और ये वो प्लेयर्स हैं जो काफ़ी मैच्योर हैं और एक बार यदि सेट हो जाएंगे तो अपन को मालूम है ये कोई भी गेम कहीं से कहीं चेंज कर सकते हैं, और ये मतलब इन्होंने पास में किया भी है, तो ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म हम्म
देखिए वर्ल्ड कप बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, ये चार साल में एक बार होने वाली चीज़ है।
हम्म हम्म
उसके लिए जहाँ तैयारी है वहाँ थोड़ा किस्मत भी चाहिए।
हम्म
देखिए हमने against Pakistan top order flop रहा, लेकिन हमारे मिडिल ऑर्डर ने बहुत अच्छा प्रूव किया।
बिल्कुल।
अगेंस्ट नेपाल हमारे बैट्समैनों ने अच्छा किया, लेकिन बॉलर्स और फील्डर्स थोड़ा लेक करे।
बिल्कुल।
लेकिन वर्ल्ड कप में आपके पास गलती का मौका नहीं है।
नहीं है।
क्या होता है कि पजल्स के सारे ब्लॉक आपके पास हैं, लेकिन सही टाइम पे सही जगह लगाना वो इंपॉर्टेंट है।
वो इक्वेशन सेट करना। हम्म
आपको बॉलिंग, बैटिंग, फील्डिंग सब में अच्छा करना पड़ेगा चैंपियन बनने के लिए।
हम्म हम्म
वहाँ गलती करने का मौका नहीं है और एक बार गलती कर दी तो वापस से उस लय में आने का मौका नहीं मिलेगा।
हम्म और लय में आने की बात है सर, खेल प्रशंसक बिल्कुल पूरी तरह से आश्वस्त हैं कि इस बार जो ASIA CUP है वो ट्रॉफी पूरी तरह से भारतीय टीम की होने वाली है।
तो
ये सिर्फ एक प्रिडिक्शन नहीं है, बल्कि जिस तरह का स्क्वाड अभी तक हमने देखा है, दो दो ऑलराउंडर्स, तीन तीन ऑलराउंडर्स आपके पास प्रोविजन में एक ऑलराउंडर और दो ऑलराउंडर आपके एट द सेम टाइम एक ही मैच में खेलते हुए नजर आते हैं। टीम को एक प्रॉपर बैलेंस देने की कोशिश की गई है, लेकिन इसके साथ साथ उसके कुछ नकारात्मक पहलू भी आ जाते हैं। लेकिन खेल प्रशंसक तो हमेशा यही चाहते हैं कि हमें जीतना है, जीतना है और सिर्फ जीतना है। फिलहाल जिस परिपक्वता की बात आप कर रहे थे, जो परिपक्वता आप बल्लेबाजी में बात कर रहे थे, ऐसे एक परिपक्व पूर्व रणजी खिलाड़ी कुछ कहना चाहते हैं हमारी इस इंडियन टीम के लिए, तो आइए पहले उनसे जान लेते हैं वो क्या कहना चाहते हैं और फिर बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे। तो हमारे साथ हैं पंकज गुप्ता जी। पंकज जी, क्या कहना चाहेंगे आप?
जैसा कि आपको पता है कि इंडिया ASIA CUP के सुपर फोर में पहुँच गई है, तो इंडिया को सुपर इसमें जीतने के लिए सबसे पहले जो टॉप ऑर्डर्स है उनको थोड़ा अच्छा करना पड़ेगा। जैसा कि आपने दोनों मैचों में देखा, अगेंस्ट पाकिस्तान के मैच में, इंडिया के मैच, नेपाल के मैच में, तो पाकिस्तान के अगेंस्ट मैच में मेरे को ऐसा लगा कि शुरू से ही लेफ्ट आर्म को हवा बना के खेल रहे थे कि लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर को प्रॉब्लम करते हैं, और वही हुआ, वही चीज़ इनके दिमाग में घर कर गई और शाहीन अफरीदी ने आपका टॉप ऑर्डर बिल्कुल तहस नहस कर दिया। तो और, और एक नेपाल से जो मैच हुआ उसमें थोड़ा बॉलिंग की कमी, नेपाल जैसी टीम अगेंस्ट इंडिया के अगेंस्ट उन्होंने ढाई सौ रन बना दिए। तो एक मैं मानता हूँ कि एक नेपाल के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन इंडिया को थोड़ा सोचना पड़ेगा कि नेपाल जैसी टीम अपने इंडिया के बॉलिंग अटैक के अंदर ढाई सौ रन बना पा रही है। और सुपर फोर में जीतने के लिए इंडिया के टॉप ऑर्डर्स को बहुत अच्छा परफॉर्म करने, करना पड़ेगा, खास तौर से विराट कोहली और, और रोहित शर्मा को टीम को अपने ऊपर लेके चलना पड़ेगा, तभी इंडिया अगेंस्ट पाकिस्तान को जीत, जीत सकती है। और मेरा ये मानना है कि ASIA CUP का फाइनल दोबारा वापस भारत पाकिस्तान भिड़ेंगे और भारत को जीतने के लिए उसमें जो उनके इंडिया के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं उनको बहुत अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा, खासतौर से विराट कोहली, क्योंकि आपने पिछले मैचों में देखा होगा कि विराट कोहली कंटिन्यूसली पाकिस्तान के अगेंस्ट रन, रन बना रहे हैं, तो कहीं ना कहीं पाकिस्तानियों को विराट कोहली का बहुत तगड़ा खौफ है। तो मैं ये चाहूँगा कि विराट कोहली थोड़ा सा संभल के खेले, क्योंकि विराट कोहली अगर विकेट पर रहेंगे तो पाकिस्तानी हमेशा दबाव में रहेंगे। और वर्ल्ड कप के लिए मेरा ये मानना है कि इंडियन टीम बहुत प्रबल दावेदार है, क्योंकि घरेलू जो परिस्थितियां हैं वो भी इंडिया को सपोर्ट करेगी और एक इंडिया की बैलेंस टीम है, क्योंकि अच्छे ऑलराउंडर है जैसे रविंद्र जडेजा हो गए, अक्षर पटेल हो गए और मीडियम पेसर में जसप्रीत बुमराह है जो कि फिट हो गए हैं, तो इंडिया के लिए बहुत अच्छी बात है। और श्रेयस अय्यर और के एल राहुल भी फिट हो गए हैं, तो कुल मिला के एक इंडिया की बैलेंस टीम हो गई है और ये उम्मीद है कि इंडिया वर्ल्ड कप जीतना चाहिए और उसको और जीतेगा बिल्कुल, क्योंकि बहुत बैलेंस टीम है।
कहीं पंकज गुप्ता जी ने अपनी परिपक्वता वाले अंदाज में ये बता दिया है कि ये टीम वर्ल्ड चैंपियन बनने के काबिल है, विश्व कप जीत सकती है और फिलहाल पूरी नज़र ASIA CUP पर होनी चाहिए। विराट कोहली की वो बल्लेबाजी, यानी यूँ कहें कि विराट कोहली का वहाँ खड़े रहना बड़ा ज़रूरी है, ये सब बताया हमारे आज के खेल समीक्षक श्री पंकज गुप्ता जी ने। और वर्तमान में ये क्रिकेट लेवल टू के कोच भी हैं, तो शायद वो कोच वाली भूमिका वो भी कहीं ना कहीं निकल के बाहर आ रही थी। मैं आपसे यही जानना चाहूँगा, जिस तरह से पंकज सर ने भी बताया, टॉप फोर जो खिलाड़ी हैं उनका चलना बहुत ज़रूरी है। जो टॉप थ्री हैं उनमें से एक को आखिर तक मैच को, चाहे हम चेज़ कर रहे हों चाहे हम स्कोर खड़ा कर रहे हों, एक ना एक खिलाड़ी को इंटेंशनली पूरे तरीके से खेलना होगा, पूरे पचास ओवर की तरफ रुख करना होगा।
बिल्कुल।
यहाँ सर मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, एक दिन ख़राब होता है, लेकिन जैसा कि हमने बात की आपदा अवसर वो हमें देखने को भी मिला। मिडिल ऑर्डर ने जो अभी तक हमारा सबसे बड़े सवाल मिडिल ऑर्डर को लेकर थे वो कई जवाब हमें हासिल हुए। लेकिन टॉप ऑर्डर की अगर बात की जाए, अगर टॉप बल्लेबाजी फ्लॉप होती है तो फिर कमबैक करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ये तो हम हालांकि किसी प्रतिभा पर किसी तरह का कोई सवाल नहीं है, लेकिन बहुत फॉर्चुनेटली जो ईशान किशन और हार्दिक पांड्या की बल्लेबाजी के दमखम के चलते हमने एक सम्मानजनक स्कोर की तरफ रुख किया था।
बिल्कुल।
लेकिन वहीं दूसरी ओर हम मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, अगर मिडिल ऑर्डर भी ठीक तरह से काम नहीं कर पाता तो शायद दशा और दिशा बहुत कुछ अलग हो सकती थी। क्या कहना चाहेंगे सर आप?
नहीं सर, मैं सहमत हूँ आपसे। देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, आप अच्छी इनिंग के भरोसे, अच्छे प्लेयर के भरोसे एक दो मैचेस जीत सकते हैं, लेकिन टूर्नामेंट जीतने के लिए एक बड़ा अपन बोलते हैं प्लेटफॉर्म, जैसे हम बोल रहे हैं वर्ल्ड कप या ASIA CUP है, ऐसा टूर्नामेंट जीतने के लिए आपको एज ए यूनिट अच्छा करना पड़ेगा, एज ए टीम आपको अच्छा करना पड़ेगा।
हम्म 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 हम्म
उसमें जैसे मैं 83 वर्ल्ड कप की बात करूं, अगेंस्ट जिम्बाब्वे सत्रह पे पाँच, लेकिन लोअर ऑर्डर ने बड़ा अच्छा किया, कपिल देव 175, सैयद किरमानी ने इंपॉर्टेंट रोल किया।
हम्म हम्म
तो एज ए यूनिट अच्छा करेंगे तो ही आप टूर्नामेंट जीत सकते हैं। आपका बिल्कुल एक दो मैचों में आपका टॉप टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा, लेकिन जो मिडिल ऑर्डर है और जो लोअर मिडिल ऑर्डर है वो कैसा करते हैं वो इंपॉर्टेंट है।
एज ए टीम खेलना ज़रूरी है। हम्म हम्म
आपके किसी मैच में मेन बॉलर्स नहीं चले, आपके पार्ट टाइम और टेम्परेरी बॉलर्स अच्छा कर सकते हैं, तो एज ए यूनिट अच्छा करना जरूरी है टूर्नामेंट जीतने के लिए।
हम्म हम्म ये यूनिट की बात की और साथ ही साथ आपने एक वर्ड इस्तेमाल किया, पार्ट टाइम बॉलर। जब 2011 का विश्व कप हम जीते, युवराज सिंह एक ऐसा चैंपियन खिलाड़ी जिसने अपनी जान की बाजी लगाकर वो टूर्नामेंट हमें जिताया और हमें वो गर्व की अनुभूति दी।
बिल्कुल बिल्कुल।
2011 की विश्व कप की बात करेंगे, लेकिन वर्तमान के जो खिलाड़ी हम देखते हैं पार्ट टाइम बॉलर कोई नज़र नहीं आता, हालांकि ऑलराउंडर हैं हमारे पास, लेकिन आपको क्या लगता है ये भूमिका क्या इस बार भी हमें कुछ खलेगी या कुछ टीम इंडिया के पास कुछ बैकअप प्लान या वो कहते हैं ना प्लान बी, कुछ ऐसा कुछ है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, डेफिनेटली हमारे पास प्लान भी होना चाहिए।
हम्म
मैं दो वर्ल्ड कप हम लोग जीते हैं, एटी थ्री और टू थाउजेंड इलेवन, दोनों में कई बैट्समैन ऐसे थे जो पार्ट टाइम बॉलिंग बहुत अच्छी करते थे।
2011 बिल्कुल। हम्म
सचिन
बिल्कुल।
एक बेहतरीन बल्लेबाज, लेकिन क्रूशियल विकेट निकालने में expert, leg spin, off spin, अपनी वेरिएशन से बहुत विकेट, बहुत मैचों का रुख चेंज किया है।
बिल्कुल। हम्म हम्म
Virender Sehwag part time off spinner, Sourav Ganguly, बिल्कुल सौरव गांगुली थोड़ी भी helping condition dangerous bowler.
बड़ी बड़ी partnership तोड़ी है इन खिलाड़ियों ने, बिल्कुल। हम्म हम्म
Even Rahul Dravid और वीवीएस लक्ष्मण ने बॉल डाली है।
हम्म
तो पहले हमारे पास वो बैट्समैन थे, इवन 83 वर्ल्ड कप की बात करें, हमारे सारे बैट्समैन ऐसे थे जो पार्ट टाइम बॉल डालते थे।
हम्म
आप चाहे संदीप पाटिल को लें, चाहे आप आ, आपके उस समय कीर्ति आज़ाद वगैरह सब बॉल भी साथ में डाला करते थे।
कीर्ति आज़ाद हम्म हम्म
तो ये एक बहुत प्लस पॉइंट होता है एक टीम के लिए, क्योंकि कई बार होता है कि आपके जब मेन बॉलर नहीं कुछ कर पा रहे या कई बार विकेट ऐसे होते हैं कि सपोर्टिंग होते हैं स्पिनर्स को और आपके पास ऑप्शन तीन है, लेकिन उसमें पाँच सात ओवर कोई मेन बॉलर ये पार्ट टाइम बॉलर डाल दे तो टीम को बहुत बहुत फ़ायदा मिलता है।
हम्म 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 और कहीं ना कहीं वो जो होता है ना, जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो कहते हैं कि आउट ऑफ सिलेबस एक क्वेश्चन आना बहुत ज़रूरी हो जाता था।
Exactly, कई बार वो गेम चेंजर हो जाते हैं।
<laughs> जी।
जैसे 2011 में हमने सोचा था कि युवराज इतना विकेट ले लेंगे, और देखिए क्या होता है कि वर्ल्ड कप एक लंबा टूर्नामेंट है, कंटिन्यू विकेटों पे खेलेंगे तो कहीं ना कहीं वो विकेट स्पिनर्स को हेल्प करेंगे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। और भारतीय ट्रैक।
तो यदि ऐसे बिल्कुल तो ऐसे बॉलर्स जो थोड़ा पाँच सात ओवर डाल सकते हों, क्रूशियल टाइम पे विकेट निकाल सकते हो, वो बड़ा हेल्प कर सकते हैं टीम को।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, यहाँ जो कंडीशंस अगर हम देखें तो श्रीलंका, भारत या एशिया की हम बात करते हैं, कंडीशन लगभग सेम नज़र आती है। हालांकि सामने खेल रहा खिलाड़ी भी पूरी तरह से अपनी टीम को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो खिलाड़ी भी अभ्यास और विश्वास के साथ आया है, तो किसी को हल्के में आंकना तो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी हो सकती है।
बिल्कुल।
लेकिन फ़िलहाल नेपाल जैसी एक टीम, उसके सामने पूरे पूरे लगभग 50 ओवर यानी 48.5 ओवर तक हमें गेंदबाजी करनी पड़ गई। हम ये कयास लगा रहे थे कि ये टीम को हम 20 या 25 ओवर में ऑल आउट कर सकते हैं, लेकिन हमारी गेंदबाजों ने थोड़ा सा हमें निराश किया। और साथ ही साथ वो जो शुरुआती जो कैचेस छूटे, जिनकी वजह से मनोबल भी थोड़ा टूटता है, तो क्या कहना चाहेंगे?
एग्जैक्टली ऐसा बिल्कुल। देखिए आप पहले पाँच ओवर में यदि तीन कैच छोड़ देते हैं तो आप पहले से बैकफुट पर हैं।
हम्म हम्म हम्म
मैंने बोला एज ए यूनिट, तो एज ए यूनिट में बैटिंग, बॉलिंग, फील्डिंग सब काउंट होता है।
हम्म
और फील्डिंग तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि हम जानते हैं कि भाई कैचेस वन the matches, ये बहुत पुरानी कहावतें हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
और सपोर्ट जो होता है टीम में वो फील्डर्स का और कैचिंग का होता है।
हम्म
तो फील्डिंग का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और आजकल जो क्रिकेट चेंज हो गई है उसमें आजकल आप देख रहे हैं कैसे मतलब असंभव कैचेस को कैचेस बना लेते हैं हम लोग, बाउंड्री छक्का रोकने लग गए हैं, आप ड्राइव मार के बॉल को अंदर डाल देते हैं और जो फील्डिंग का स्टैंडर्ड है बहुत ऊपर हो गया है।
बिल्कुल।
और फील्डिंग से हम मैच की काया पलट सकते हैं, एक दो अच्छे रन आउट, एक अच्छे कैचेस, ब्रिलियंट स्टॉप, तो फील्डिंग तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो रही है।
हम्म हम्म
तो अभी लेकिन बहुत टाइम है हमारे पास।
हम्म
मैं बोला हूँ कि एक पीक आने में वक्त पे यदि पीक आती है तो आप चैंपियन बन सकते हैं।
अच्छा, पीक पे आने की बात आ रही है, यहाँ एक और सवाल जो कहीं ना कहीं पूरे आज जो भारतीय प्रशंसक हैं वो जानना चाहते हैं कि खिलाड़ी चोट से उभर कर बाहर आए हैं, चाहे हम श्रेयस अय्यर की बात करें, रविंद्र जडेजा की बात करें, बहुत मतलब लगभग ऐसा अगर देखें जसप्रीत बुमराह, आधे से ज़्यादा खिलाड़ी ऐसे हैं जो वापस चोट से उभर कर वापसी कर रहे हैं। रिदम में आने में वक्त लगता है, लेकिन क्या हमारे पास उतना वक्त है? क्या कहना चाहेंगे?
देखिए अभी हमारे पास तीन मैच तो अभी लीग के मैच हैं, सुपर फोर के, ASIA CUP के, हम लोग फाइनल खेलते हैं तो वो मिल जाएगा हम लोगों को।
हम्म हम्म
उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के सीरीज़ है, उसके बाद हम प्रैक्टिस मैचेस खेलेंगे, तो टाइम है हमारे पास।
हम्म हम्म
और एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि कॉन्फिडेंस और रिदम मैच खेल के आ सकता है।
हम्म
जैसे अगेंस्ट नेपाल वाला जो मैच था उसमें हम हमने देखा जिस सबसे शुभमन गिल ने और रोहित शर्मा ने बैटिंग करी तो एक कॉन्फिडेंस दिखा हमको।
हम्म हम्म
ऐसी एक दो इनिंग, एक दो मैच श्रेयस अय्यर, के एल राहुल, रविंद्र जडेजा इनको लय में ला सकते हैं। तो डेफिनेटली जो अब अब जो मैचेस होने वाले हैं, जो अब जो टाइम निकलने वाला है, वो बड़ा क्रूशल होगा प्लेयर्स को अपनी फॉर्म लाने के लिए।
यानी अभ्यास में किसी तरह की कोई कमी नहीं है, बात यहाँ विश्वास की है।
बिल्कुल।
और वो विश्वास दोनों तरफा, वो कहते हैं ना, दो तरफा होता है विश्वास। प्रशंसकों को भी विश्वास रखना होगा, ये वही टीम है जो चैंपियन बनने का पूरा दमखम रखती है और चैंपियन बन भी जाएगी।
बिल्कुल।
यहाँ मैं आपसे एक बात और करना चाहूँगा। कुछ मुद्दत पहले जब हम देख रहे थे वेस्ट इंडियन जो एक दौरा था, जो बहुत सारे जब सवालों के जवाब के लिए हम गए, लेकिन नए नए सवाल और हमें मिल गए, कुछ नई प्रतिभाओं से हमें मौका मिला, आयरलैंड के टूर तक हम गए तो कुछ और नई प्रतिभाएं भी मिली, कुछ जवाब वहाँ मिले। क्या कहना चाहेंगे सर, जो प्रयोग इतने सारे एक्सपेरिमेंट किए गए हैं, क्या वो सार्थक थे, क्या उनका कोई औचित्य था, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए अज़हर, मैं एक बात बोलना चाहूँगा कि हमें हमें जो टीम कर, तैयार कर रही है वो तो करनी है, हमें बेंच स्ट्रेंथ भी तैयार करनी है।
हम्म हम्म
और जो बहुत बड़ा डाउट था वो हमारा था के एल राहुल और श्रेयस अय्यर की फिटनेस को लेके।
हम्म
हम तब तक श्योर नहीं थे कि ये फिट हो गए या नहीं हुए।
हम्म
तो यदि वो फिट अब ये हम देख रहे हैं कि दोनों फिट हो गए हैं और वापस टीम में आ गए हैं तो हमें एक मजबूती दिख रही है।
हम्म
यदि ये फिट नहीं हो पाते, जैसे के एल राहुल अभी भी डाउट में है, तो हमें सब्सटीट्यूट चाहिए था।
हम्म
वो कौन?
उनको रिप्लेस कौन कर पाएगा?
उसके लिए हमें उसके लिए हमें सब्सटीट्यूट चाहिए थे।
हम्म हम्म
तो हम लोगों ने तिलक वर्मा को मौका दिया, हम लोगों ने संजू सैमसन को मौका दिया।
हम्म
तो डेफिनेटली एक अच्छा स्टेप था, क्योंकि आप दोनों हम टीमें देखें, वेस्ट इंडीज़ अब वो स्टैंडर्ड नहीं रहा क्योंकि वर्ल्ड कप क्वालिफाई नहीं कर पाए, आयरलैंड टीम की टीम हो गई, हम हमारी बेंच स्ट्रेंथ को कब ट्राई करेंगे?
हम्म हम्म हम्म
तो ये I think this is a good opportunity for youngsters to prove themselves, और मैं इस डिसीजन को बुरा नहीं मानता।
हम्म हम्म सर, बात अगर डिसीजन मेकिंग को लेके की जाए, पहले जो एक टॉस की भूमिका है वो बहुत बड़ी बन जाती है। स्पिन ट्रैक्स होने वाले हैं जो श्रीलंका में अभी जो ये ASIA CUP चल रहा है, श्रीलंका और पाकिस्तान जिसकी मेज़बानी कर रहे हैं। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, जिस तरह बारिश की भूमिका है, बारिश हमने देखा दोनों ही मुकाबलों में वर्षा से प्रभावित वो दोनों ही मैच रहे और फॉर्चुनेटली हम जीते और एक मैच अबेंडेड हो गया, एक मैच निरस्त हो गया। लेकिन यहाँ मैं आपसे जानना चाहूँगा, टॉस की क्या भूमिका आपको लगती है? और एक खिलाड़ी और इसके साथ साथ मैं सवाल आपसे कर लूँ, जिसकी चमक विश्व पटल पर सभी ने देखी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, सूर्य कुमार यादव। तो टॉस की भूमिका और सूर्य कुमार यादव दोनों के बारे में टिप्पणी।
नहीं, डेफिनेटली देखिए, जो ऐसे मैचेस होते हैं जिसमें बारिश का, जिसमें विकेट्स का इनका रोल होता है, वहाँ कहीं ना कहीं टॉस एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
हम्म हम्म
लेकिन यदि आपको चैंपियन बनना है तो आपके पास हर चीज़ का उत्तर होना चाहिए।
हम्म
देखिए, गेम है, ऐसे ही चलेगा, टॉस भी क्रूशल है, विकेट भी क्रूशल है, कंडीशन भी क्रूशल है, लेकिन चैंपियन वही बनता है जिसके पास हर चीज़ का सॉल्यूशन है।
हम्म
तो हमें सॉल्यूशंस पे काम करना पड़ेगा, दिक्कतें तो आएंगी।
हर सवाल का जवाब है। हम्म अच्छा सर, बात की जाए पिछले ASIA CUP की, पिछला ASIA CUP जहां भारत भारतीय टीम को बहुत बड़ा प्रबल दावेदार माना जा रहा था और शायद वो एक छक्का जो नसीम शाह ने जड़ दिया था पिछले विश्व टी ट्वेंटी जो ASIA CUP है उसकी मैं बात कर रहा हूँ, जिसके चलते भारतीय टीम को बाहर होना पड़ा। और आपने ये बताया भी था जब हमारी मुलाकात पिछली बार हुई थी कि किसी और टीम पर आप डिपेंड नहीं रह सकते, लेकिन वो कहते हैं ना कि प्रतिद्वंदी अपनी ताकतों पे तो हमें काम करना ही है, लेकिन प्रतिद्वंदी के बारे में भी सारी खैर खबर होनी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, श्रीलंका, बांग्लादेश और पाकिस्तान, भारतीय टीम के लिए तीनों ही एक थ्रेट की तरह अभी फ़िलहाल नज़र आ रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से अभी तक का प्रदर्शन रहा है। लेकिन क्या कहना चाहेंगे सर, कौन सी टीम आपको लगती है जो भारतीय टीम को कड़ी टक्कर दे सकती है?
देखिए, जिस तरह का भी क्रिकेट हम देख रहे हैं, श्रीलंका को लास्ट टाइम हमने हल्का लिया, हम लोग इंडिया पाकिस्तान को ASIA CUP चैंपियन बना रहे थे, लेकिन जीता श्रीलंका।
हम्म हम्म हम्म
बांग्लादेश ऐसी टीम है जो कभी भी किसी भी टीम को सरप्राइज कर सकती है और एशिया कंडीशन में वो एक, मैं उसे एक मजबूत टीम मानता हूँ और गिवन डे जो अच्छा खेलेगा वो जीतेगा।
हम्म हम्म हम्म
तो इस समय ये बहुत टाइम बाद ऐसा ASIA CUP दिख रहा है जिसमें कि चारों टीमें प्रबल दावेदार लग रही हैं जीतने के लिए।
हम्म
तो आप किसी को हल्का नहीं ले सकते, आपको अपनी तैयारी, अपनी कोशिश पूरी करनी पड़ेगी, हर मैच को सीरियसली और एक प्लानिंग से खेलना पड़ेगा।
हम्म। सर बात प्लानिंग की आ जाती है जब पेस अटैक को आ, आ, कहते हैं ना कि जैसा मैंने अभी एक सवाल पूछा भी था, डिफेंडिंग अप्रोच के साथ में खेला जाए कि अटैकिंग खेला जाए, attack is the best form of defence ये कहा जाता है। सर क्या लगता है आपको, क्या वो जो शुरुआती जो बल्लेबाजी है उसमें अटैकिंग ज़्यादा होना चाहिए कि डिफेंसिव, क्योंकि ओवर डिफेंसिव कई बार हमारे पर वो प्रेशर लाजमी तौर पर ले आता है।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। मैं वही कह रहा हूँ कि हमें कंडीशंस, अटैक सब कुछ देख के एनालिसिस करना पड़ेगा और हमें कहीं ना कहीं अटैक भी प्लानिंग से करना पड़ेगा।
हम्म, तो हम्म हम्म
देखिए, आप अंधे की तरह अटैक नहीं कर सकते, आपको बड़ा प्लान के सोच समझ, क्योंकि तीन विकेट जल्दी गिरते हैं तो हर बार आपका मिडिल ऑर्डर इतना अच्छा स्ट्रॉन्गली काम नहीं करेगा।
नहीं बिल्कुल। हम्म हम्म
तो आपको हर चीज़ बड़ा कैलकुलेटर से करनी पड़ेगी।
हम्म
यदि कोई बॉलर अच्छा बॉल डाल रहे हैं तो डेफिनेटली आपको उसका स्पेल निकालना आना चाहिए, लूज बॉल कन्वर्ट करनी चाहिए, किस पे अटैक करेंगे, एक प्लानिंग पूरा ज़रूरी है।
हम्म हम्म
तो डिफेंस और अटैक अंदर डिसाइड होता है। कई बार कोई अच्छा गेंदबाज भी लूज बॉलर डालता है और कई बार एक नॉर्मल बॉलर भी गिवन कंडीशन में बहुत अच्छा डाल देता है।
हम्म जी।
तो प्लानिंग अंदर ही डिसाइड हो सकती है और ड्यूरिंग गेम ही डिसाइड होती है।
हम्म असली जो खेल वो मैदान पे ही होगा।
और जो अंदर खेल रहा है उससे बड़ा कोई जज नहीं कर सकता कि क्या कंडीशन है और उसे कैसे खेलना है।
<laughs> हम्म हम्म बिल्कुल।
बाहर बैठ के हर चीज़ आसान लगती है, लेकिन जो जो बाईस गज की पट्टी पे जो खेलता है वो बेस्ट जज है।
पट्टी है। हम्म
तो मैं पूरा जो डिसीजन का वो है वो उनको देता हूँ।
तो 22 गज की उस पट्टी पर जो घमासान होने वाला है और अगले कुछ मुकाबले हमें देखने को मिलेंगे जहां यही जो टीम है वो विश्व कप में भी दोबारा मिलने वाली है।
बिल्कुल।
तो यहाँ सर एक और टीम बांग्लादेश, जो शायद जिक्र उनका करना बहुत लाजमी है, टाइगर्स अपने आप को कहते हैं लेकिन डांस नागिन वाला करते हैं, बहुत ही अपने आप में एक अलग तरह का खेल। और कहीं ना कहीं शाकिब उल हसन जिस तरह से अपनी टीम को लीड कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे सर इस टीम में क्या वो दमखम है? क्या ASIA CUP में अभी सबसे बड़ी थ्रेट हमारे लिए, सबसे बड़ा एक डर हमारे लिए बांग्लादेश भी उभर कर सामने आ सकती है?
देखिए, मैं बोल रहा हूँ हम किसी भी टीम को हल्का नहीं ले सकते, क्योंकि बांग्लादेश अब एक हम जो पहले कमज़ोर साइड मानता था वो नहीं रही।
हम्म हम्म
उनके बैट्समैन अभी दो सौ करा एक मैच में अगेंस्ट
हम्म
श्रीलंका।
जी।
तो ये प्लेयर्स काफ़ी मैच्योर हो चुके हैं और हमारी सब कॉन्टिनेंट में जो एशिया की कंडीशंस हैं उसमें ये बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए आ रहे हैं और ऐसी टीम है जो किसी को भी सरप्राइज कर सकती है।
हम्म हम्म हम्म
तो और क्रिकेट बाय चांस तो आप किसी को हल्का नहीं ले सकते, आपको अच्छा करना ही पड़ेगा, अपने आप को प्रूव करना पड़ेगा, मैच बाय मैच एक प्लानिंग के साथ बेस्ट देना पड़ेगा।
हम्म हम्म। तो दूसरी टीम को अपने आप पे सरप्राइज करने का मौका नहीं देना है, बल्कि खुद अपने प्रदर्शन से चौंका देना है।
एग्जैक्टली
शायद कुछ ऐसा ये जो भारतीय टीम है उस बार वो दमखम रखे, यही बस हम आपसे यही जानना चाह रहे थे।
चौंका देना है, बिल्कुल।
और यकीनी तौर पे लगातार आपसे जुड़े भी रहेंगे हम, क्योंकि पूरा जो सीज़न है क्रिकेट का वो देखने सुनने को हमें मिलने वाला है।
बिल्कुल सर,
बहुत खूबसूरत ये माहौल होने वाला है। तिरंगा हम चाहेंगे जब भारतीय टीम ASIA CUP की उस ट्रॉफी को उठाए तो आसमान में वैसे ही लहराए और हम सब नतमस्तक हो जाएं उसके सामने।
बिल्कुल बिल्कुल,
तो रोहित सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आज आप स्टूडियो में आए, इतनी खूबसूरत बातचीत आपसे रही। अगली बार फिर करेंगे आपसे मुलाकात। तो दोस्तों ये थे हमारे साथ पूर्व रणजी कप्तान और खिलाड़ी रोहित झालानी जी, और अगली बार फिर किसी विशेष बातचीत के साथ होंगे एक नए चेहरे के साथ।
thank you.
और साथ ही साथ क्रिकेट का ये सीज़न है, अपने खिलाड़ियों को पूरे तरीके से, वो कहते हैं ना कि खिलाड़ी टीम के तो ग्यारह ही खेलते हैं मैदान पे, लेकिन बारहवां खिलाड़ी आप और हम हैं जो अपनी टीम को पूरी तरह से उत्साहित करते हैं। तो उत्साह बनाइए रखिए और ऐसे ही मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द।